D name horoscope 2023। मित्रों नमस्कार, मैं मयंक त्रिपाठी Nav Gyan Jyotish चैनल पर आप सभी दर्शकों का हार्दिक स्वागत करता हूं। यदि आपका नाम डी अक्षर से शुरू होता है तो कैसा रहेगा वर्ष 2023, इसकी जानकारी मैं देने का प्रयास करूंगा। डी नाम वालों के अंदर थोड़ा एक बहुत बड़ी खराबी होती है, वाणी इनकी बहुत ज़्यादा दूषित होती है। किसी से कब क्या कह देंगे इसका कोई भरोसा नहीं होता है। बहुत ही ज़्यादा ये घमंडी होते हैं, लेकिन प्लस पॉइंट ये है कि ये मेहनती भी होते हैं और अपने वाणी के चलते ही ये जीवन पर्यंत नए नए दुश्मन अपने लिए खड़े किया करते हैं। पेट के साफ होते हैं। बात करेंगे अगर वर्ष 2023 की, तो वर्ष 2023 में जितने भी डी नाम वाले व्यक्ति हैं, नौकरी उनकी अच्छी चलती रहेगी। यदि आप नौकरी कर रहे हो तो भी समय शुभ है, नौकरी नहीं कर रहे हो तो प्रयास करो, आपको नौकरी मिल जाएगी। किंतु थोड़ा बहुत मानसिक अशांति के दौर से आपको गुजरना पड़ेगा, क्योंकि आपका चौथे नंबर का लेटर पड़, पड़ता है, अल्फ़ाबेट पड़ता है, और वर्ष का जो अंक है वह पड़ रहा है 7। व्यापार यदि आप करते हो तो व्यापार में आपको दिन दूने रात चौगुने सफलता मिलते हुए दिखाई पड़ेगी। व्यापार आपका अच्छा चलेगा, चाहे वह कोई भी व्यापार हो। शेयर सट्टे में अगर आप पैसा लगा रहे हो तो बहुत ही ज़्यादा बेनिफिशियल रिजल्ट आपको वर्ष पर्यंत देखने को मिलता रहेगा। अगर आप प्रेमी जोड़े हो, यानी कि लव लाइफ में आपको उठा पटक देखने को मिलेगी। प्रेम में आपको विश्वासघात मिल सकता है या आप स्वयं भी विश्वासघात कर सकते हैं, ऐसे प्रबल योग दिखाई पड़ रहे हैं। अगर बात करें वैवाहिक जीवन की, तो वैवाहिक जीवन के लिए स्थितियां अच्छी बनी हुई हैं। वैवाहिक जीवन शानदार तरीके से चलता रहेगा, पति पत्नी में सामंजस्य बना रहेगा। सबसे बड़ा प्लस पॉइंट और खुशखबरी यह दिखाई पड़ रही है कि वर्ष 2023 में आपके पास अचानक से समय समय पे बड़े-बड़े लाभ होते हुए दिखाई पड़ेंगे, यानी कि पैसा आपके पास खूब आएगा। धन की स्थिति, आर्थिक स्थिति वर्ष पर्यंत बहुत ज़्यादा मजबूत आपकी बनी रहेगी यदि आपका नाम डी अक्षर से शुरू होता है। अगर आप विद्यार्थी हैं तो शिक्षा के क्षेत्र में भी आप बाजी मार ले जाओगे। शिक्षा में, उच्च शिक्षा में समय समय पे आपको लाभ देखने को मिलेगा। जो भी कॉम्पिटिटर आपके हैं वो आपसे डिफीट खाते रहेंगे।
यात्राओं की यदि बात करें तो यात्राओं के लिए भी समय की चाल बहुत अच्छी है। आप यात्राएं करिए, यात्राओं से कहीं ना कहीं पॉजिटिव रिस्पॉन्स ही आपको देखने को मिलेगा। सभी क्षेत्रों में आपको लाभ मिलेगा, लेकिन प्रेम संबंध से दूरी बना करके रखो और थोड़ा वाणी पे नियंत्रण रखो और फालतू की मानसिक अशांति आप मत पालो। उपाय आप क्या करोगे? बुद्धि विवेक से काम करें तो आपके लिए अच्छा है। इसके अलावा अगर कोई नया काम, नया व्यापार या कोई भी नई चीज़ आप शुरू करना चाहते हैं तो कृपा करके एक बार परिवार की राय मशविरा ले लें ताकि आपको बैक फुट पे ना आना पड़े। उपाय में गणेश जी का मंत्र जप करना, ओम गं गणपतये नमः, यह आपके लिए सर्वोत्तम उपाय रहेगा। वर्ष पर्यंत इस मंत्र का जप करिए और लाभदायक स्थिति को और भी ज़्यादा आप बढ़ाते हुए चले जाइए। तो वीडियो को लाइक मारिएगा, सार्वजनिक प्रश्न है तो कमेंट करिएगा। मयंक त्रिपाठी को अनुमति दीजिए। नमस्कार।